यानी कि एक्सप्रेशन ऑफ इंटरेस्ट की आखिरी तारीख जनवरी तक बढ़ सकती है। कॉनकॉर में कॉनकॉर के निवेश और NMDC और BEML के डीमर्जर को लेकर भी बड़ी खबर आ रही है। क्या है पूरी खबर, बताने के लिए हमारे साथ मौजूद है हमारे सहयोगी मेघना मित्तल।
जी, जैसा कि हम जानते हैं IDBI के जो एक्सप्रेशन ऑफ इंटरेस्ट है वो ऑलरेडी गवर्नमेंट ने इनवाइट कर चुके हैं और लास्ट डेट जो है वो दिसंबर 16 है। पर अब जो सूत्र जानकारी दे रहे हैं कि ये लास्ट डेट eoi सबमिशन की एक्सटेंड करने की पूरी उम्मीद है अर्ली जनवरी तक। रीज़न ये है कि जो ट्रांजैक्शन एडवाइजर्स हैं उनको रिटर्न रिक्वेस्ट आए हैं जो इंटरेस्टेड इन्वेस्टर्स हैं उनकी तरफ से, क्योंकि बहुत सारे अदर कंट्रीज़ में जो फेस्टिव सीजन है, ongoing festive season year end भी है, उसकी वजह से भी ये रिक्वेस्ट किया गया है गवर्नमेंट को। और जो सूत्र कंफर्म कर रहे हैं कि गवर्नमेंट इन रिक्वेस्ट को मानने की पूरी उम्मीद है, तो अर्ली जनवरी तक ये एक्सटेंड हो सकती है IDBI की EOIs की डेडलाइन। और अगर हम अदर ट्रांजैक्शंस की बात करें स्ट्रैटेजिक सेल के अंदर, तो जो कॉनकॉर के जो स्ट्रैटेजिक सेल है उसके जो EOIs हैं वो जनवरी में आने की उम्मीद है, ये सूत्र कंफर्म करें, उस पर वर्क चल रहा है, लेकिन इस मंथ नहीं आ पाएगा, जनवरी तक आने की उम्मीद है। इसके अलावा शिपिंग कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया और BEML जो दो मेजर ट्रांजैक्शंस हैं स्ट्रैटेजिक सेल के, वो भी इस साल पूरा पूरा नहीं हो पाएंगे, ये सूत्र कंफर्म कर रहे हैं। बिड्स दोनों के आ सकते हैं इस साल, लेकिन जो फाइनेंशियल जो रेवेन्यू आएगा दोनों से वो अगले साल के ही टारगेट में जुड़ेगा, इस साल नहीं जुड़ पाएगा, ये भी सूत्र कंफर्म करें। तो अब ये देखना रहेगा कि जो दीपम है वो OFS पे ट्राई करेगी फोकस करने के लिए क्वार्टर फोर में, जो अपना टारगेट है उसको कितना मीट कर पाती है OFS के द्वारा।